हेलो फ्रेंड्स, मैं पूनम चौहान, मेरे YouTube channel Poonam Chauhan recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ बंगाली।
तो फ्रेंड्स, Pink sauce Pasta बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले पास्ता। तो यहाँ पे मैंने पास्ता लिया है। ये वो वाला पास्ता है जो अंदर से होल होता है और जब हम पास्ता बनाते हैं क्रीमी वाला तो इसके अंदर अच्छी सी क्रीम एब्जॉर्ब हो जाती है, अंदर तक फिल हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने एक कप पास्ता लिया है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी रख सकते हैं जितना आपको बनाना है। तो अब हमें जितना हमने ये पास्ता लिया है उतना ही उसका तीन गुना हमें पानी ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं तीन कप भर के पानी डाल रही हूँ। पानी हमें तीन गुना ही लेना है, कम नहीं लेना है, ताकि हमारा जो पास्ता है वो अच्छे से बॉईल हो जाए। और साथ ही हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हाफ़ टी स्पून मैंने डाला है और वन टेबल स्पून इसमें ऑयल डाल देंगे। ऑयल आप कोई सा भी डाल सकते हैं, लेकिन जिसमें स्मेल नहीं आती हो आप वो वाला यूज़ करेंगे। आप रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं, ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं और इसे दो मिनट के लिए पकाएँगे। हमें पास्ता को बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। अब हमने यहाँ पे लिया है एक पैन और पैन में हम डाल रहे हैं वन टेबल स्पून बटर। बटर ना जले इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबल स्पून ही रिफाइंड ऑयल। आप इसमें पूरी तरीके से ऑयल भी ले सकते हैं, आप पूरी तरीके से बटर से भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बटर के साथ थोड़ा सा ऑयल डालना मस्ट होता है ताकि बटर जा। और अब हम इसमें डालेंगे one tablespoon fine chopped garlic. तो ये बहुत ही फाइन काट के डाली है हमने और इसको मीडियम और लो फ्लेम में हम इसको सौटे करेंगे। तो गार्लिक को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसका कच्चापन चला जाए इतना ही हम इसे पकाएंगे। हाई फ्लेम में हमें नहीं करना है। यहाँ हमारा गार्लिक अच्छे से सौटे हो चुका है। इसमें हम डाल रहे हैं हाफ कप बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम एक से दो मिनट के लिए सौटे करेंगे। इसे भी हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस कच्चापन जाए इतना ही पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी प्याज अच्छे से पक गई है, बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वेजेस। तो यहाँ पे मैंने हरी शिमला मिर्च रफली कट करके डाला है करीब हाफ़ कप और साथ ही इसमें मैं हाफ़ कप ही गाजर डालूँगी। सब्ज़ी आप अपने कोई भी पसंद की ले सकते हैं। आप चाहें तो रेड या फिर येलो वाली जो शिमला मिर्च आती है वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। जो कॉर्न्स होते हैं वो भी आप हाफ बॉईल करके वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून नमक। और नमक डालने से जो हमारी सब्जियाँ हैं वो जल्दी पकती हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दो से तीन मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम में पकने के लिए सभी सब्जियों को छोड़ देंगे। तो यहाँ पे करीब तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा पास्ता अच्छे से बॉईल हो चुका है। मैं यहाँ पे आपको दिखाती हूँ कट करके कि ये कितना बॉईल हुआ है।
तो ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे नाइफ़ से इसे बीच में से कट कर रही हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से ये कट गया है, लेकिन ये इतना भी नहीं बॉईल हुआ है कि ये मैश हो जाए। तो ये बस इसी तरीके की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए पास्ते की, तो बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इन पास्ते को एक अलग छन्नी में रख देंगे और हमें इसे पानी में डाल के नहीं छोड़ना है, कोई ठंडे पानी में नहीं डालना है, ऐसे ही इसको हम छन्नी में रख देंगे ड्राई होने के लिए। तो यहाँ पे करीब तीन मिनट हो गए हैं और हमारी वेजेस भी अच्छे से पक चुकी है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटो की प्योरी। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटो को पीस लिया था और उसको छान के लिया है, मतलब इसमें बीज या छिलके बिल्कुल भी नहीं है। टमाटो की प्योरी को छान के लेने से जो हमारी सॉस है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रीमी टेक्सचर में बनती है। तो इसको हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे ताकि इसमें से अच्छे से जो भी इसका कच्चा पानी है वो चला जाए। तो जब तक ये पक रहा है तब तक हम हमारी वाइट सॉस बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून बटर और बटर ना जले इसके लिए मैं इसमें डालूँगी टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पे बटर का यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे one and half tea spoon यहाँ पे मैं मैदा डाल रही हूँ हमारी वाइट सॉस बनाने के लिए। मैदे की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, वन एंड हाफ़ टी स्पून चाहिए और इसे इस तरीके से मिक्स करते हुए इसको भूनेंगे। अब यहाँ पे हमारी फ्लेम जो है वो एकदम मीडियम और लो में रहेगी और कंटिन्यू चलाते हुए इसे हमें भूनना है। मैदे को छोड़ना बिल्कुल नहीं है और हमें ओवर भी इसे नहीं भुनना। तो ये परफेक्ट भुन चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन कप भर के मिल्क। तो ये उबला हुआ मिल्क है, एक कप भर के लिया है। उसे कंटिन्यू इस तरीके से चलाते हुए डालेंगे। इससे क्या होता है कि लम्स नहीं आते हैं। और अब हम इसको मीडियम फ्लेम में करीब दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे करीब दो मिनट हो चुकी है। देखिए हमारी सॉस बहुत ही जल्दी से पक जाती है, एकदम थिक हो गई है। अब मैं इसमें डालूँगी one four teaspoon black pepper का पाउडर। आप अपने हिसाब से मिर्च रख सकते हैं जितना आपको स्पाइस पसंद हो, लेकिन बहुत ज़्यादा स्पाइस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। साथ ही हाफ़ टी स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। बस आप इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि जो हमारी वेजिस है उसमें भी हमने सॉल्ट ऐड किया हुआ है, तो उसी हिसाब से आप नमक डालिएगा। तो इसे हम एक सेकंड के लिए पकाएँगे और उसके बाद हम गैस को बंद कर लेंगे। अब यहाँ पे तीन मिनट हो चुकी है, हमारी वेजेस अच्छे से पक चुकी है, जो हमारी प्योरी थी वो भी अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें हमारी सॉस डालेंगे, जो हमने वाइट सॉस बनाई है इसको हम डाल देते हैं इसके साथ ही और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमने हमारी सॉस और जो प्योरी है अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमारा सॉस बन करके तैयार हो चुकी है पिंक सॉस। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर है, हमें इसी तरीके का ही हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हम इसी स्टेज पे डालेंगे हमारे बॉयल पास्ता। तो ये हमने डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी परफेक्ट कलर आया है हमारा Pink sauce Pasta बनके तैयार है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून चिली फ्लेक्स और हाफ़ टी स्पून मैं इसमें डालूँगी ऑरिगेनो।
आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं इन सब चीज़ों को और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब साथ ही मैं इसमें स्प्रिंग अनियन भी डाल रही हूँ। फाइन, एकदम फाइन काट के लिया है मैंने। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये हमारी Pink sauce Pasta बनके तैयार है सर्व करने के लिए। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं।
तो इस तरीके से हम एक प्लेट में इसे सर्व कर रहे हैं और इसको हम गार्निश करेंगे। स्प्रिंग अनियन थोड़ी से ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे और थोड़ी सी हम चिली फ्लेक्स को भी स्प्रिंकल कर देंगे और हरा धनिया इस तरीके से हम लगा के इसे सर्व करेंगे।
तो हमारा creamy creamy without cheese pink sauce pasta बनके रेडी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो हमारा ये एकदम क्रीमी विदाउट चीज़ वाला, एकदम टेस्टी वाला Pink sauce Pasta बनके तैयार है। सर्व कर लिया है और ये बहुत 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 ज़्यादा टेस्टी बना है। और आपने देखा कि हमने इसे बिना चीज़ के बनाया है, बहुत ही आसानी से घर पे बनाया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो ये सबको बहुत पसंद आएगा, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी अपलोड करूं तो आपके पास का नोटिफिकेशन आता रहे। तो फ्रेंड्स, मैं जल्द ही मिलूँगी एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.